जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करता हूं कि सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, फिट फाइन होंगे। देखिए, आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एसएससी एमटीएस के मेडिकल कैसे होता है, Ssc mts havaldar का मेडिकल कैसे चेकअप होता है, क्योंकि आपका बहुत ज्यादा भर भर के क्वेश्चन आ रहा है। तो बिल्कुल हम लोग ग्राउंड लेवल से बात करेंगे कि इसका मेडिकल आपको वाकई में कैसे देखने को मिलता है, क्या-क्या प्रॉब्लम्स रहने पे आपको प्रॉब्लम हो सकता है, आपका ज्वाइनिंग रुक सकता है। इस वीडियो को देखने के बाद से जो है आपका मेडिकल से रिगार्डिंग सारा डाउट क्लियर हो जाएगा, तो वीडियो को पूरा देखिए। देखिए, एसएससी एमटीएस में जो है आपको दो तरह के पोस्ट देखने को मिलते हैं, एक तो हवलदार के लिए और नॉन टेक्निकल में एक मल्टीटास्किंग के लिए जो है आपको पोस्ट देखने को मिलते हैं। और इसी में जो है लड़कों को ज्यादा कंफ्यूजन रहता है, स्पेशली हवलदार से रिगार्डिंग जो है ज्यादा लड़कों को कंफ्यूजन रहता है कि इसका मेडिकल जो है कैसे होता है, क्योंकि हवलदार के लिए जो है आपको कुछ बेसिक फिजिकल रिक्वायरमेंट चाहिए होता है और हवलदार नाम सुन के जो है लड़के रिलेट कर लेते हैं, जैसे कि स्टेट पुलिस हो गया, पैरामिलिट्री हो गया, इस डिपार्टमेंट में जो हवलदार होते हैं उससे जो है ये लोग रिलेट कर लेते हैं। तो आपका सारा डाउट क्लियर होने वाला है और कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि आप एसएससी एमटीएस का फॉर्म भरे हुए हैं तो आपको इसका तैयारी काफी अच्छे से करना पड़ेगा, क्योंकि इसका एग्जाम जो है सितंबर में शेड्यूल्ड है। तो मैं आपको कुछ बुक रिकमेंड करना चाहूंगा। तो पूजा पब्लिकेशन के द्वारा जो है काफी बेहतर बुक पब्लिश किया गया है। रीजनिंग के लिए जो है आप इस बुक को परचेज कर सकते हो। इसमें जो है आपका टॉपिक वाइज जो है क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा, इससे आपकी तैयारी काफी बेहतर होगी। इस बुक से जो है आपका सामान्य ज्ञान का, सामान्य विज्ञान का जो सेक्शन है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो है मैथ के लिए भी जो है आप पूजा पब्लिकेशन का बुक रिकमेंड कर सकते हो। साथ साथ इंग्लिश का बुक भी जो है पूजा पब्लिकेशन के द्वारा काफी बेहतर पब्लिश किया गया है, तो इसको परचेज कर सकते हो और आप जो है अपने एमटीएस का अच्छे से तैयारी कर सकते हो। इस बुक से ये होगा कि आपका बेसिक स्ट्रांग होगा, तो एमटीएस के साथ साथ जो है आप अदर कोई वैकेंसी का फॉर्म भरे हुए हो उसका भी तैयारी जो है काफी बेहतर तरीका से हो जाएगा। मेडिकल में आपका क्या होता है उसको समझिए। सबसे पहले तो आपका मेडिकल लेटर, चाहे आप एमटीएस में सिलेक्ट हुए हो चाहे हवलदार में सिलेक्ट, बाई पोस्ट आपके घर पे आता है, उसमें जो है आपका मेडिकल का लेटर होता है, पूरा फुल एक्सप्लेन किया गया रहता है कि आपको क्या क्या चीजें चाहिए, फोटो चाहिए, डॉक्यूमेंट्स चाहिए, किस हॉस्पिटल में आपको जाके वहां पे अपॉइंटमेंट लेना है, किस तारीख को लेना है, ये सारा चीज आपको देखने को उसमें मिल जाता है। तो उस लेटर के माध्यम से आपको जाना है। अमूमन आपका जो मेडिकल है जिला अस्पताल में देखने को मिलता है, मतलब जिला अस्पताल जो सरकारी अस्पताल होता है उसी में जनरली देखने को मिलता है। तो आपको वहां पे जाना है, डॉक्टर से वहां पे मिलना है, अपॉइंटमेंट लेना है, अपॉइंटमेंट आपको मिलता है, उसी डेट पे जाके आपको मेडिकल कराना होता है, ठीक है। तो चलिए वन बाई वन बात करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मल्टीटास्किंग जो नॉन टेक्निकल है इन लोगों के बारे में, इन लोगों का मेडिकल कैसे देखने को मिलता है। देखिए, मेडिकल जो है बिल्कुल आपको नॉर्मल देखने को मिलता है। जैसे कि होता क्या है कि आप किसी भी डिपार्टमेंट में जाते हैं, ज्वाइनिंग करते हैं, नॉर्मली या प्राइवेट भी नौकरी करते हैं, तो आपका बेसिक एक मेडिकल किया जाता है, मतलब कि आपका Blood टेस्ट कर लिया गया, यूरिन टेस्ट कर लिया गया, थोड़ा सा हार्ट बीट देख लिया गया, ये सारी चीजें चेक की जाती है ना। उसी तरह से जो है आप मल्टीटास्किंग में सिलेक्ट होइएगा तो आपका मेडिकल किया जाएगा, आपका यूरिन लिया जाएगा, आपका जो है Blood लिया जाएगा, ये दो टेस्ट आपकी की जाएगी। Blood में बहुत सारे टेस्ट होंगे उसको किया जाएगा, यूरिन में जो है आपकी टेस्ट होगी उसको किया जाएगा, बिल्कुल नॉर्मल, इसमें कोई लड़का फेल नहीं होता है। उसके बाद से जो है आपका कलर ब्लाइंडनेस वगैरह देखा जाता है। आंख, यदि आप चश्मा लगाते हो, आपका माइनस फोर डायोप्टर या प्लस टू डायोप्टर आपका पावर है आंख का, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, आपका बिल्कुल इसमें सिलेक्शन हो जाएगा। मेडिकल के नाम पे आपका बस दो तीन चीजें चेक होती है, आपका यूरिन, Blood और एक आपका कलर ब्लाइंडनेस का चेक होता है। बस एक बुक रहेगी, उसमें भी फटाफट जो है आप उसको आपको पोर्ट्रेट दिखाया जाएगा और कलर पूछा जाएगा आपको फटाफट। मतलब कहने का मतलब ये है कि उसमें भी जो है आपको कोई ज्यादा ये देखने को नहीं मिलता है। टास्किंग का इस तरह से आपका मेडिकल देखने को मिलता है, बिल्कुल नॉर्मल, आपका पांच दस मिनट में मेडिकल हो जाएगा। बात कर लेते हैं हवलदार पोस्ट के लिए, क्योंकि सबसे ज्यादा इसी से रिगार्डिंग कमेंट आ रहा है कि हवलदार का मेडिकल कैसे होता है। हवलदार का नाम सुन के सबसे बड़ी चीज है कि लोगों के दिमाग में एक हाइप बन जा रहा है कि हवलदार मतलब कि जो स्टेट पुलिस का हवलदार होता है वो, जो आपको पैरामिलिट्री में हवलदार होते हैं वो, वो बिल्कुल नहीं है। सबसे पहले एक चीज आप जान लो कि ये जो हवलदार है लेवल वन की नौकरी है, और वो जो आप देखते हैं स्टेट पुलिस हो गया या जो एसएससी जीडी के थ्रू सिलेक्ट होकर जाते हैं, जो कुछ समय बाद प्रमोट होकर हवलदार बनते हैं, या मिनिस्ट्रियल जो हवा हेड कांस्टेबल की नौकरी आती है, वैकेंसी आती है, उसमें जो हवलदार आते हैं उनका जो है लेवल थ्री की नौकरी है, और ये जो है मल्टीटास्किंग एमटीएस हवलदार ये लेवल वन की नौकरी है। तो उसी तरह से ना यार मेडिकल होगा, इन लोगों को ना कोई ट्रेनिंग करना है, ना इन लोगों को कोई हथियार मिलना है, तो काहे की मेडिकल। अगर मेडिकल इन लोगों को लेना होता तो खूब अच्छे से एक्सप्लेन किया गया रहता, इसमें आप नोटिस में पढ़े होते तो इसमें अच्छे से एक्सप्लेन किया गया रहता, टैटू पॉलिसी रहता, बहुत लोग टैटू से रिगार्डिंग भी कमेंट करते हैं, तो इसमें टैटू पॉलिसी वगैरह सब कुछ देखने को मिलता है। मेडिकल के नाम पर अगर आप नोटिस खोलिएगा तो आपको इसमें दो तीन चीजें देखने को मिलेगी। खैर मैं इसका कट जो है स्क्रीन पे भी लगा दूंगा। मल्टीटास्किंग के बारे में बात करें तो देखिए इसमें लिखा है रिक्वायरमेंट और उसके बाद से लिखा है कैटेगरी ऑफ बेंचमार्क डिसेबिलिटी, ठीक है। और इसमें एक नंबर में बी लिखा है, उसके से एल भी लिखा है, उसके बाद डी लिखा है, एच लिखा है। इसका मतलब आपको नीचे देखिएगा तो अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है। पहले तो आपको बी मतलब ब्लाइंड, एल भी मतलब लो विजन। कहने का मतलब ये है कि अगर आप लो विजन है, आपको कम दिख रहा है, आपका एक हाथ इफेक्टेड है, एक पैर इफेक्टेड है, एक हाथ एक पैर इफेक्टेड है, तब भी जो है आपका इसमें सिलेक्शन हो सकता है। तो जो है अगर आप हवलदार पोस्ट के लिए आते हैं तो इसमें इसमें भी जो है फंक्शनल रिक्वायरमेंट में जो है आपको S, S T, W, B N ये सब चीजें लिखा गया है। और suitable category of बेंचमार्क डिसेबिलिटी में जो है आपको एच एच लिखा है, मतलब कि हार्ड हियरिंग हो गया, एच एच का मतलब। ओ ए लिखा है वन आर्म अफेक्टेड, ओ एल लिखा है वन लेग अफेक्टेड। तो इस तरह से चीजें लिखा है। अगर आपका एक हाथ अफेक्टेड है, एक पैर अफेक्टेड है, तभी जो है आपका इसमें सिलेक्शन हो सकता है। तो ये बताओ यार, इस तरह की क्राइटेरिया आपको इसमें दिखा रहा है तो आपका मेडिकल का स्टैंडर्ड क्या रहेगा, सोचो। तो आप जो है अपना कंपेयरिंग करना बंद करो उस हवलदार से, आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। चलिए ग्राउंड लेवल पे समझ लीजिए कि आपका मेडिकल कैसे होता है। तो पहले ये जान लीजिए कि आपका क्या क्या चीजें चेक नहीं होता है जो आपके दिमाग में हाइप बन के बैठा हुआ है। आपका नौकनी चेक नहीं होगा, फ्लैट फुट चेक नहीं होगा, ठीक है। अगर आपके आंख में जैसे कि plus two minus two dioptre इस तरह की पावर है, उससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता है, आप जो है सिलेक्ट हो जाइएगा। हाँ, अगर आपको कलर ब्लाइंडनेस है तो हो सकता है कि थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाए, क्योंकि कलर ब्लाइंडनेस के लिए जो है आपको एक मोटी बुक रहती है, उसमें तीन चार पोर्ट्रेट दिखाते हैं, वो भी बहुत फास्ट करके दिखाते हैं और अमूमन लड़के बता ही देते हैं। तो कलर ब्लाइंडनेस वालों को भी जो है जनरली प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। बाकी मेडिकल के नाम पे जो है आपका ब्लड टेस्ट, यूरिन टेस्ट, ये दो चीज़ें की जाती है। लड़के फेल नहीं होते हैं। जिससे कि होता क्या है कि आपका मेडिकल जब कराने जाते हैं तो वहाँ पे तो सब लड़कों को जो है अपॉइंटमेंट एक ही दिन देखने को मिलता है, तो थोड़ा सा भीड़ गैदरिंग रहता है, तो सुबह से शाम तक लड़के खाना पीना इस तरह से अच्छे से नहीं कर पाते हैं, तो थोड़ा सा पानी वगैरह का कमी हो जाता है। फिर भी वे लोग जो है अच्छे से रिपोर्ट बना के सबमिट कर देते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। तो मेडिकल के नाम पे बस आपका यही होता है, आपका नौकनी, फ्लैट फुट, ये सब सारी चीज़ें चेक नहीं होती है। आंखों के जांच में जो है आपका एक कलर ब्लाइंडनेस चीज देखा जाता है, निकट दूर से कोई मतलब नहीं है। और दांत और चेस्ट ये सब तो छोड़िए दो, ठीक है। और बाकी नॉर्मली आपका फिजिकल रिक्वायरमेंट में जो हाइट है, हाइट भी आपका नापा जाता है, चेस्ट भी जो है आपका नापा जाता है, बस, ठीक है। तो यही आपका मेडिकल के नाम पे यही सारा जांच किया जाता है और आपका मेडिकल में कोई भी चीज जांच नहीं होता है। मैंने पहले ही बताया कि ना आपको कोई ट्रेनिंग करना है, ना आपको कोई गन मिलता है, बस आप एक डेकोरम के लिए जो है आपको हवलदार पोस्ट दिया गया है। जैसे कि जो भी आपके ऑफिसर हैं, चाहे जीएसटी ऑफिसर हो गए, चाहे कस्टम ऑफिसर हो गए, किसी भी तरह के ऑफिसर हो गए, तो उसके डेकोरम के लिए जो है आप लगे हुए हो, असिस्ट करने के लिए उसको लगे हुए हो, जो भी छोटी बड़ी चीजें हैं उसके लिए आप लगे हुए हो, ना कि आपको उसको प्रोटेक्शन देने के लिए लगे हो। प्रोटेक्शन देने के लिए जो है आपको पैरामिलिट्री वहाँ पे लगी हुई है, पैरामिलिट्री उन लोगों को प्रोटेक्शन देती है। अगर बाहर आप जाते हो कहीं दबिश देने या कहीं इंस्पेक्शन पे जाते हो तो बस ऐसे ही नॉर्मली आप उनके साथ जाओगे, बाकी प्रोटेक्शन के लिए तो पैरामिलिट्री लगी ही हुई है। तो आपने आपको पुलिस मत समझ लेना, ठीक है, पुलिस वाला हवलदार मत समझ लेना। समझ लो कि ये है कि आप ये समझ लो कि आप डिफेंस करने के लिए नहीं हो, बस आप डेकोरम के लिए हो और आपको जो है छोटी बड़ी चीजें वहां पे करनी होगी, ना कि आपको प्रोटेक्शन किसी को देना है। चलिए, इसके अलावा भी अगर आपके दिमाग में कोई भी क्वेश्चन क्यूरी सुझाव बन रहा होगा तो आप लोग कमेंट कर सकते हो। ठीक है, पर्सनली कोई क्वेश्चन क्यूरी हो तो वो पर्सनली आके भी मैसेज कर सकता है, डिस्क्रिप्शन में बहुत सारा आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए ठीक है, फिर मिलता है अगले कोई नेक्स्ट अपडेट में। जय हिंद, वंदे मातरम।